हेलो स्टुडेंट्स वेलकम तो आर चैनल गेटेंड एसे इलेक्रिकल इलेक्ट्रोनिक्स इंटेंड आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं वन अफ दा वेरे इंपोर्टेंट आईसी डाट इस ट्रिपल फाइव टाइमर ओके तो चलिए बात करते हैं इडिजा एट पेन आईसी it is a monolithic IC monolithic means it is fabricated on single crystal of silicon अब हम बात करें तो operational amplifier जैसे एक reliable है cheap है और number of circuits हम लोग design कर सकते हैं वैसे ही 555 timer भी monolithic है reliable है easy है और cheap है तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से circuit हम इससे बना सकते हैं तो normally जो हम लोग circuit बनाते हैं वो है stable multivibrator and monostable multivibrator right तीसरा हम लोग यह भी देखेंगे why it is called 555 timer okay और 8 pins जो है because it is a 8 pin IC तो उन 8 pins के नाम क्या-क्या है तो चलिए आज आज आप लोगों को याद हो जाएगा क्योंकि मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को internal diagram भी इसका तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक और आज आज आपकी इस topic में command होने वाली है तो first of all about me तो यह देखें आप यह मेरे बारे में नहीं है यह 555 timer के बारे में ओके यह मुझसे जादा important है right ध्यान रखेंगा आप लोग तो चलिए यह internal diagram यह है इसका pin diagram हम बात करेंगे इन सब के बारे में मेरे बारे में थोड़ा बहुत जान लिजे आप लोग मैसल संजेर आठी I have qualified engineering services exam three times I am having 18 years of teaching experience and I have mentored more than one lakh students for these exams right अगर आप मेरे experience का फाइदा लेना चाहते हैं तो simply strategy follow कीजिए basic concept बनाईए questions from standard textbook बनाईए previous year questions बनाईए और जब आप इतनी पढ़ाई करेंगे तो definitely आप लोगों को doubts आएंगे जहां पर आप लोगों के लिए होगा dedicated doubt clearing sessions मैं personally आप लोगों को guide करूँगा तो इस number पर आज ही मुझे what's up कीजिए I am interested और मेरे group में सामिर हो जाईए आप जरूर ये question पूछेंगे कि sir अभी आप कहा हैं तो मैं आप लोगों को बता दूँ मैं हूँ on India's largest learning platform that is an academy और मैं अक सपने देखिए engineering services में top करना है gate में top करना है higher studies अगर करना है तो IIT या ISE से बनना है तो class 1 gazetted officer बनना है सपने देखिए हम आपकी मदद करेंगे इन सपनों को पूरा करने में tips देंगे ट्रिक्स देंगे, quizzes होंगे, mega quizzes होंगे, dedicated doubt clearing sessions होंगे, regular courses होंगे on an academy platform चलिए आज से start करते हैं मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक regular course for ESE gate and PSU 2021, 22 and 23 के लिए one year program, two year program, three years program, four, droppers, final year students, first year students, second year students, third year students, जो जहां है वही से तयारी आप start कर दीजिए smart work करना है ना कि hard work करना है, right तो चलिए देखते हैं, आप कैसे on academy subscribe कर सकते हैं, तो आप मेरा code यूज कीजिए for 10% discount और इतने मेरे subjects हैं जहों आप free में YouTube में देख सकते हैं, आप मेरे साथ frequency match कीजिए, बहुत है detail में है, मैं एक ही बात बोलता हूँ, रटना नहीं है subject को, subject को जीना है, समझना है, right concept develop करना है, तो ये जो code है, आपको 10% discount दिलवाएगा, बहुत ही छोटी बात है, personal guidance, मैं आपक तक आप इन exams को crack नहीं कर लेते, okay, तो चलिए देखते हैं, आज का हमारा topic, 555 timer, तो पहली बात ना पता दूँ, जैसे कि OPEM एक reliable circuit है, ये भी reliable है, easy to understand है, cheap है, monolithic है, monolithic का मतलब है, on a single crystal of silicon, right, हम 555 timer का use करके, normally जो mode बनाते हैं, monostable multivibrator बनाते हैं, हम unstable multivibrator बनाते हैं, और हम लोग 555 timer का use करके, missing pulse detector भी बना सकते हैं, right, timer circuit बनाते हैं, okay, तो चलिए, देखते हैं, तो ये है circuit, और various frequency हम लोग generate करते हैं, duty cycle हम लोग साथ में generate करते हैं, तो आपके सामने है, ये 555 timer का pin diagram, जिसके बारे में मैं बहुत detail में आप लोगों को बताता हूँ, ताकि आप कुछ भी समझ नहीं आएगा, तो मैं आप लोगों के सामने एक बहुत easy वाला diagram draw करता हूँ, फड़ा फड़ देखते जाएगा, सबसे पहले एक internal diagram बना होता है, ये, this is called potential divider circuit, R, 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 यहाँ पर होता है VCC, तो यहाँ पर हमें जो मिलेगा, वो होगा VCC by 3, और यहाँ जो हम मिलेगा, वो होगा 2 VCC by 3, फिर हम लोग यूज करते हैं दो comparator, यह है comparator, compare, जो दो value को compare करें, और यहाँ पर हम लोग लगाते हैं, S, R, flip-flop, right, this is R, this is S, और यहाँ हम लोग output लेते हैं Q bar का, ध्यान दिजेगा, और यहाँ पर लगा हुआ एक buffer, और यह है output, और यह है Q bar, right अब ध्यान दिजेगा, जो इस point पर, जो इसका, दो देखो, comparator में दो output होते हैं, एक plus और एक minus, this is the plus, that is the minus, तो इसका जो negative terminal है, ध्यान दिजेगा, इसका जो negative terminal है, वहाँ से हम लोग trigger लगाने वाले हैं, trigger मतलब input देने वाले हैं, यह आया, यह trigger दे दिया हमने, और जो positive terminal ह वो इससे connected है, मतलब किससे connected है, VCC by 3 से, तो positive terminal को voltage VCC by 3, negative terminal से हम लोग trigger लगाएंगे, और इसका जो negative terminal है, that is connected to 2VCC by 3, and positive terminal, जो बाहर आया हुआ है, यह point है, यह हो गया इसका internal diagram, और यह जो output है, that is connected to one transistor, that is called discharge transistor, और यह connected है ground से, and that is the RDS, right, बहुदे simple, अब देखिए, यह diagram आपको कैसे याद होगा, यहाँ पर 3 register लगे हुए थे, जान बुचकर मैंने draw किया है, अगर मैं इससे direct figure लेता है, तो आपको बात समझ में नहीं आती, पहला जो point है, वो है ground, दूसरा जो point है, जहां पे आप trigger देते हैं, trigger input, तीसरा जो point है, जहां से हम लोग output लेते हैं, right, चौथा, चौथा point हम लोग यहाँ पर एक transistor की मदद से, ध्यान दिजेगा, एक transistor की मदद से, हम लोग एक reset pin लगाते हैं, यह है fourth pin, that is called reset, याद रखेगा reset pin है, और वहाँ पर हमने एक PNP transistor यूस किया हु है, point देखेगा, यह वाला point, क्योंकि यह voltage 2Vcc by 3 है, this is the fifth terminal, that is called control voltage, control voltage, this is the sixth threshold, seventh is the discharge pin and eight is the supply pin, it is the supply pin and that is the total eight pin diagram, okay, तो यह है internal diagram, अब देखे, यहाँ पर तीन register लगे हुए है, R, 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 जिनका काम है potential को divide करना, तो शुरुवात में यह तीनों register 5 kilo ohm के थे, 5 kilo ohm, 5 kilo ohm, 5 kilo ohm, and that's why it is called triple five timer, लेकिन अब अगर आप 10 kilo ohm के भी register लगा दें, तो इस circuit को कोई फरक नहीं पड़ता, right, तो इसके नाम से इसकी working का कोई लेना देना नहीं है, right, शुरुवात में लगा हुआ था, कोई नाम देना था, तो इसे नाम दे दिया गया, triple five timer, इसका main काम है potential को divide करना, right, तो internal diagram में एक flip-flop लगा हुआ है, जो अपने आप में एक bi-stable multivibrator है, okay, जहां रखेगा, flip-flop is a bi-stable multivibrator, comparator लगे हुए हैं, दो, C1 and C2, and that is the circuit, it is a 8-pin IC, यह दखे, य internal diagram, जहां फाइब किलों के तीन register आपको दिखाई दे रहे हैं, अब आप दोनों diagram को compare कर सकते हैं, और यह है triple five timer, one is the ground, two is the trigger, three is the output, four is the reset, five is the control pin, threshold, discharge pin and what supply voltages, तो होप सो आपको triple five timer का pin diagram और internal diagram समझ में आ गया होगा, अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे, mono stable multivibrator and a stable multivibrator by using triple five timer, जब तक आप subscribe कीजिए for detailed course, मेरा code यूस कीजिए SR10, gate and EAC में subscription लीजिए, 25,000 जो fees है, 10% discount के बाद हो जाएगी 22,500 और 2 साल के लिए fees हो जाएगी, आपकी only 27,000 with my code, और मैं आप लोगों को दूँगा personal guidance, यह जो code है न, यह आपके success के रास्ते खोल देगा, औरे confidence से ब बड़े सपने देखिये और उन बड़े सपने को पूरा करने में लग जाएए, पूरे जी जान से, okay then, thank you for watching, good day and good luck, subscribe कीजिए, like कीजिए और अपने दोस्तों के साथ, share कीजिए, thank you